Welcome TechVideo Guru, मैं आपका विकास आपके अपने चैनल में एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो स्टूडेंट, आपने अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉक टेस्ट की जो क्लासेस चल रही है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय मिल सके, जिससे कि आपकी तैयारी हो सके, क्योंकि आपके पास टाइम अब बहुत कम है। बारह तारीख से आपके एग्जाम है। मैं कंटिन्यू आपको डेली एक मॉक टेस्ट कंप्लीट सोल्यूशन करवा रहा हूँ, जो आपके लिए एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल देगा। हो सकता है कि आपको अस्सी परसेंट क्वेश्चन इसी में से मिल जाए, तो इस पर आप जरूर फोकस करें, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे एग्जाम में समझने में किस प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। मैं यहाँ पे आपको बिल्कुल भी बेकार की बातें नहीं बताता हूँ, मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन पॉइंट टू पॉइंट बताता हूँ कि कैसे इसके आंसर आपको निकालने हैं अगर आपने इसको नहीं भी पढ़ा है। तो आज हम बात करेंगे आपके नए टॉपिक जो कि M two R R five आपका जो है वेब डिजाइनिंग एंड पब्लिकेशन। इससे पहले मैंने आपको एक इसकी क्लास दी थी, तो वो क्लास आपने देखी होगी, यहाँ पे अवेलेबल है, उसको आप देख लें। बुक उसमें भी मैंने कंप्लीट पूरा एक सिलेबस कंप्लीट किया था, आपका पूरा सिलेबस। आज जो क्वेश्चन मैं प्रोवाइड करूंगा वो एकदम नए क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो मैं दोनों मीडियम में आपको दूंगा, हिंदी इंग्लिश में, और उसके लाइव टेस्ट आपको दिखाऊंगा कैसे इसका आंसर ये क्यों होगा, ये आपको पता होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं, कंटिन्यू करते हैं। और गेस पेपर मैं आपको बता दूं तो दोनों अवेलेबल है हमारे पास, ओल्ड सिलेबस के भी आप देख सकते हैं, चारों पेपर मल्टीमीडिया के भी हमारे पास अवेलेबल है, जिनको मल्टीमीडिया की नोट्स लेने वो हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और ये आपके अवेलेबल है हमारे पास न्यू सिलेबस वाले आर फाइव के, ठीक है। सभी को मैंने बना दिया, इसको हिंदी में कन्वर्ट किया जा रहा है, तो जिनको जब लेना होगा तो मैं उसको कन्वर्ट कर दूंगा। अधिकतर हमारे पास बच्चे अभी इंग्लिश के ही अवेलेबल है। तो चलिए देखते हैं। तो ये है हमारे पास मॉक टेस्ट। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको समझ में भी आएंगे। तो देखिए वन पॉइंट वन में क्या कहा जा रहा है, which of the following is not including in the framework, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा है जो फ्रेमवर्क में शामिल नहीं होता है। ये आपको कैसे समझ में आएंगे, जब आप हमारी वीडियो वाली क्लासेस देखेंगे, परचेस करेंगे, जो हमने क्लास लगाई थी पूरी एम टू की, तो वो आपने अगर देखी होगी थ्योरी वाली तो आपको सारी चीज़ें वहाँ पे समझ में आ जाएंगी। टॉपिक वाइज मैंने आपको बताया था, या अगर आपने सिलेबस भी देखा होगा तब भी आपका वहाँ से इसका आंसर निकल आएगा। आप सिंपल सी बात करते हैं, देखिए फ्रेमवर्क और सीएसएस में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, दोनों एक ही चीज़ है, बट थोड़ा सा अंतर आ जाता है। जब हम फ्रेमवर्क की बात करते हैं तो उसमें हम अलग से कोई डिजाइन ऐड करने के लिए उसको यूज़ करते हैं, जैसे कि खाली हम एचटीएमएल यूज, यूज़ करते हैं तो एचटीएमएल आपकी हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज कहलाती है, लेकिन जब उसमें हम सीएसएस ऐड कर देते हैं तो आप उसमें और ज़्यादा एक तरह से स्टाइलिश उसको बना सकते हैं, क्योंकि देखिए उसका नाम ही है सीएसएस, यानी कि कास्केडिंग स्टाइल शीट, यानी कि वहाँ पे स्टाइलिश आप डिजाइनिंग कुछ कर सकते हैं। और उसके अंदर कास्केडिंग के अंदर भी अगर आपको कोई डिजाइनिंग करनी होती है तो उसके बाद हम किसको लाते हैं, वहाँ पे फ्रेमवर्क को लाते हैं, यानी कि फ्रेमवर्क भी एक तरह से एक आप एनिमेशन कह सकते हैं, एक बेसिकली एनिमेशन नहीं कह सकते, एनिमेशन नहीं होता है, लेकिन एक उसी के जुड़ता हुआ टॉपिक वहाँ पे आपका होता है, ठीक है। तो एडवांस एडवांस बढ़ता जाता है।
तो देखिए वही चीज़ यहाँ पूछी गई है। तो यहाँ पे पूछा गया है क्या फ्रेमवर्क के अंदर क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं। तो आपको मैं बता दूं, फ्रेमवर्क के अंदर आपको फॉन्ट का साइज मिलेगा, क्योंकि डिजाइनिंग है तो डिजाइनिंग में जाहिर सी बात है आपको फॉन्ट का साइज मिलेगा। सीएसएस को रीसेट करने का भी ऑप्शन मिलेगा कि हाँ आप सीएसएस को रीसेट कर सकते हैं, यानी कि कोई आपने बाय डिफॉल्ट उसमें कुछ बनाया है आप उसको मिटाना चाहते हैं तो रीसेट करने का भी आपको उसमें ऑप्शन मिलेगा कि यानी कि कीवर्ड्स मिलेंगे, टैग्स मिलेंगे। उसके बाद बटन, अगर कोई है बटन की स्टाइल को भी लगाने का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तीन ऑप्शन तो मैंने आपको बता दिया कि आपको सीएसएस फ्रेमवर्क में मिलेंगे। लास्ट ऑप्शन है फॉर्म दिया हुआ है फोर्थ नंबर में, तो ये ऑप्शन आपको फॉर्म नहीं मिलता, ये आपको किसमें मिलेगा, एचटीएमएल में मिल जाएगा, सीएसएस में मिल जाएगा, लेकिन सीएसएस फ्रेमवर्क में जावास्क्रिप्ट में भी मिलेगा, लेकिन सीएसएस फ्रेमवर्क में अगर आप इसका टॉपिक भी उठाकर देखेंगे अगर इंटरनेट पे, या अगर सिलेबस भी उठाकर, मैं आपको सिलेबस भी अभी दिखा देता हूँ जिससे कि आपको और अच्छे समझ में आ जाए। तो बेसिकली इसका जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, फॉर्म बनेगा, यानी कि फॉर्म जो होता है वो अवेलेबल नहीं होता। मैं आपको इसका सिलेबस दिखा देता हूँ। तो देखिए मैं आपको अब सिलेबस पे ले जा रहा हूँ। अब देखिए सीएसएस फ्रेमवर्क में देखिए आपको क्या क्या ऑप्शन मिलते हैं। फ्रेमवर्क है, इंट्रोडक्शन है, सीएसएस का कलर है, कंटेनर है, पैनल है, बॉर्डर है, फॉन्ट है, टेक्स्ट है, टेबल, लिस्ट, इमेज, ग्रिड, सारे ऑप्शन देखिए आपको कहीं भी फॉर्म को ऑप्शन नहीं मिला क्योंकि इसमें फॉर्म होता ही नहीं है, इसलिए आपको इसमें फॉर्म को ऑप्शन नहीं दिया गया, ठीक है। और ऊपर बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको आएंगे एचटीएमएल में, तो यहाँ पे आपको फॉर्म वगैरह का ऑप्शन मिल जाएगा। बेसिकली फॉर्म का एलिमेंट है, फॉर्म वगैरह बनाना, तो इसी कारण से जो इसका ऑप्शन बनेगा वो क्या ऑप्शन बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा, यानी कि फॉर्म। तो आपको याद रखें कि क्वेश्चन किस प्रकार से बनाया गया, अच्छा क्वेश्चन बनाया गया, अंदर से एकदम निकाल के क्वेश्चन, एकदम थ्योरी से निकाल के क्वेश्चन बनाया गया, जिससे कि आप कंफ्यूज हो। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है 1.2, यहाँ पे ए टैग दिया है। A tag is HTML use for creating, यानी कि ए टैग को हम किस लिए यूज करते हैं, लिस्ट बनाने के लिए। देखिए ऑप्शन देखें आप, लिस्ट बनाने के लिए करते हैं, लिंक बनाने के लिए, एड्रेस या नन, यानी इनमें से कोई नहीं। तो आपने देखा होगा जब ए टैग का यूज करते हैं अधिकतर तो किसके लिए यूज करते हैं, हमेशा हाइपर लिंक को बनाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए लिस्ट के लिए तो हम लोग ऑर्डर लिस्ट हो सकती है या अनऑर्डर लिस्ट हो सकती है। एड्रेस के लिए, एड्रेस बेसिकली किस प्रकार का एड्रेस है, एड्रेस क्या आपका पता है या ईमेल एड्रेस है तो अलग अलग उस पर बात हो सकती है, ठीक है। और बाकी नन दिया तो नन तो ऑप्शन नहीं होगा, लेकिन आपको एक लिंक्स का ऑप्शन दिया, लिंक्स यानी कि हाइपर लिंक्स, अगर हमको कोई भी लिंक्स बनाने हैं तो उसके लिए हम ए टैग का यूज़ करते हैं। अगर एग्जांपल के तौर पर बताऊं आपको तो देखिए यहाँ पे हमने एक, एक लिंक्स लिखा हुआ है एचटीएमएल का और एक ए का यहाँ पे यूज़ किया गया और ए को क्लोज किया गया। उसके अंदर हमने गूगल का लिंक डाला है टारगेट लगा के ब्लैंक, जिसको हम रन कराते हैं। हम इस पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज आपको ओपन होगा। नेक्स्ट पेज क्यों ओपन हुआ, क्योंकि हमने यहाँ पे टारगेट ब्लैंक कर दिया, इसको हटा देते तो इसी पेज पे ही आपका गूगल ओपन होता है, ठीक है। तो इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो गूगल आपका नेक्स्ट पेज में ओपन होगा। किसके माध्यम से बना, लिंक्स बनाते हैं। ए का जब हम टैग यूज़ करते हैं ये वाला, तो उससे हम क्या बनाते हैं, कोई भी लिंक्स बनाते हैं। तो ऑप्शन क्या बनेगा इसमें, बी ऑप्शन बनेगा लिंक्स, ठीक है।
ए टैग दिया हो या एच आर ई एफ दिया हो तो भी आपका लिंक्स ही ऑप्शन होगा। Question number third, JavaScript was invented by, यानी कि जावास्क्रिप्ट को किसने बनाया था? तो इसके लिए आपको रटना पड़ेगा, जब तक आप रटेंगे नहीं तब तक आप कैसे इसमें गेस कर सकते हैं। तो जावास्क्रिप्ट के इन्वेंटेड थे Brendan Eich, Brendan Eich, third number option बनेगा। जावास्क्रिप्ट के रचयिता कौन थे, आविष्कारक कौन थे? ब्रेंडन रिच। रट लें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है। Question number four, variable can hold value at a time, यानी कि वेरिएबल है एक समय में वैल्यू को होल्ड कर सकता है कितनी बार, मल्टीपल बार, सिंगल बार, या फिर देखिए और ऑप्शन यहाँ पे दिए होंगे ऊपर, नन ऑफ दिस या डबल। तो देखिए क्या पूछा, वेरिएबल है आपके, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, तो वेरिएबल जो आपके हैं किसी वैल्यू को कितनी बार होल्ड कर सकता, कर सकता है, सिंगल बार, यानी कि एक ही बार उसको सिंगल टाइम उसको होल्ड कर सकता है। तो ऑप्शन बनेगा B single. Question number five, which of the following is not a text editor, निम्न में से कौन सा टेक्स्ट एडिटर नहीं है? देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पे नोटपैड प्लस प्लस दिया है, नोटपैड दिया, वर्डपैड दिया, तो ये तीनों ही आपके टेक्स्ट एडिटर होते हैं। फोटोशॉप जो है आपका है वो डिजाइनिंग का है, तो ऑप्शन क्या बनेगा कोई भी देख के बता देगा। हो सकता है आप, आपने नोटपैड यूज किया हो, वर्डपैड यूज किया हो, एम एस ऑफिस यूज किया हो, लेकिन आप बोले नोटपैड प्लस प्लस क्या है, काफी लोगों के मन में आएगा, लेकिन ये भी आपका एक तरह का सॉफ्टवेयर है, यानी कि जैसे कि एडवांस वर्जन होता है ना, तो वही नोटपैड का ये प्लस प्लस किया गया। नोटपैड में आप सारी लैंग्वेज लिख सकते हैं, लेकिन उसमें आपको सेव एस करके उसका एक्सटेंशन देना होता है, आपको कोई कोडिंग का ऑप्शन नहीं मिलता। लेकिन इसमें आपको तभी ए, ए से लेकर जेड तक जितनी भी कोडिंग लैंग्वेज होती हैं वो सारे ऑप्शन मिलते हैं, उसके बाय डिफॉल्ट उसमें कोड मिलते हैं और उनको आप रिकॉल कर सकते हैं बैकग्राउंड में और उसमें आप फिर उसको सेव करके रन करा सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा फीचर्स इसमें आपको मिलते हैं, तो एक एडवांस वर्जन कह सकते हैं नोटपैड का। तो ऑप्शन बनेगा डी इसमें, क्योंकि फोटोशॉप जो है वो आपका कोई एडिटर नहीं है, आपका बेसिकली फोटो डिजाइनिंग का टूल्स है। Question number six, T I F F stand for, तो टी आई एफ एफ का फुल फॉर्म पूछा गया, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। और ये आपका किस चैप्टर का क्वेश्चन है अगर आपको मालूम पड़े तो T I F, G I F, J P G, P N G, ये सारी आपकी फाइल्स होती हैं इमेज की, टेक्स्ट की आप कह सकते हैं, जो भी आपको तमाम तरह की फाइलें होती हैं। तो ये बेसिकली क्वेश्चन आपका फोटोशॉप से निकल के आता है, फोटोशॉप जो आपका चैप्टर है उससे आपका बनता है। तो 1.6 का देखिए ऑप्शन क्या होगा, इसका मतलब होता है टैग्ड, ठीक है। ऑप्शन देखें, अब देखिए इसमें इसमें देखिए क्या लिखा है, टोटल इमेज फॉर्मेट अब इस प्रकार से दिया गया है। तो देखिए यहाँ पे गलत दे दिया है, वैसे देखिए यहाँ पे ऑप्शन में दिया है। मैं इसका फुल फॉर्म अभी गूगल पे आपको सर्च कर देता हूँ, इसके अनुसार जो ऑप्शन इसमें हमारा बनना है वो 1.6 का tagged image file format, tagged image file format. अब मैं टी आई एफ एफ का फुल फॉर्म यहाँ पे खोल देता हूँ, T I sorry T I F F फुल फॉर्म, ठीक है। अब इसका फुल फॉर्म देखते हैं, देखिए क्या ऑप्शन निकल के आता है आपके सामने। तो देखिए टैग्ड इमेज फाइल फॉर्मेट, ठीक है, टैग्ड इमेज फाइल फॉर्मेट। अगर कोई इमेज हम आपको दिखाना चाहें तो देखिए यहाँ पे ए, कुछ इमेज हो सकते हैं, यहाँ पे बेसिकली अवेलेबल नहीं है फिलहाल। तो ये सारी फाइलें किस में यूज़ होती हैं आपके फोटोशॉप में। देखिए मैं ये इमेज दिखाना चाह रहा था, तो देखिए P H D, T I F F, G I F, P N G, इन सब के फाइल के नाम आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो सिंपल सा है। तो ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पे, अब यहाँ पे टोटल लिखा हुआ है, यहाँ पे टैग्ड आपका लें हिंदी में, नहीं तो आप बोलेंगे कि सर ऑप्शन नहीं मिल रहा। हाँ, तो यहाँ पे टोटल की जगह टैग्ड कर लें, टैग्ड इमेज फाइल फॉर्मेट, ठीक है, ऑप्शन बनेगा B. Seven number, W W W is based on which model, यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब होता है वो किस मॉडल पे काम करता है। तो तमाम तरह के मॉडल्स होते हैं, जैसे कि आपका लोकल, लोकल सर्वर हो गया, क्लाइंट सर्वर हो गया, या थ्री टीयर्स मॉडल हो गया, कि आपका O S I model layer होगा, तो किस पे आपका काम करता है, या नन ऑफ दिस. तो डब्ल्यू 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 जो आपका काम करता है, यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब ऑर्गेनाइजेशन जो होता है, वो आपका लोकल सर्वर तो कभी हो नहीं सकता, क्योंकि आपका वो खुद का सर्वर तो होता नहीं है। वर्ल्ड वाइड वेब जो है आपका एक क्लाइंट बेस्ड सर्वर होता है, यानी कि 1.7 का ऑप्शन बनेगा बी। एक क्लाइंट होता है जिससे कि हम लोग सभी लोगों से कनेक्ट होते हैं, यानी कि एक आपका सर्वर होता है कहीं पे लगा होता है, क्लाइंट सर्वर होता है यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। यहाँ से आप कोई होस्टिंग परचेज करते हैं अपने सर्वर में, तो यहाँ से आपका एक क्लाइंट इस डब्ल्यू डब्ल्यू से जुड़ जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से काम करता है ये। तो ऑप्शन बनेगा B, client server model. Eighth number पूछे, how can we write comment along with C S S. अब जब हम सी एस एस को यूज़ कर रहे हैं, यानी कि सी एस एस की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, उसमें हम कमेंट अगर आपको डालना है किसी पैराग्राफ में किस प्रकार से डालेंगे, ये सारी वीडियो मैंने एक्सप्लेन की है। जब आप चैप्टर वाइज देखेंगे सी एस एस की क्लास, जावा स्क्रिप्ट की क्लास, एच टी एम एल की क्लास, उसमें सब आपको पता चल जाएगा। 1.8 का ऑप्शन बनेगा। देखिए जब भी हम सी एस एस को कमेंट के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो हमको लिखना पड़ता है फॉरवर्ड स्लैश स्टार और उसके आगे ए और कमेंट लिखते हैं, फिर हम फिर स्टार लगाते हैं और उसको फॉरवर्ड स्लैश से बंद कर जाने की ऑप्शन बनेगा ए। ऑप्शन देख लें, देखिए बाकी में इसमें स्टार नहीं लगा हुआ है, इसमें डबल फॉरवर्ड स्लैश लगा हुआ है और इसमें देखिए ऑप्शन कुछ कुछ अलग प्रकार से है। तो हमेशा जब भी कोई ऑप्शन होगा, मैं आपको बता दे रहा हूँ, मान लीजिए एच टी एम एल भी है तो यही सिंगल से ही आपका बेसिकली होता है। डबल के लिए लगभग हम लोग जब यूज़ करते हैं तो कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है, जैसे कि सी लैंग्वेज की हो सकती है, सी प्लस या अदर कोई जावा वगैरह के, उसमें इसमें भी यूज़ होता है, लेकिन डिपेंड करता है कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि सब में अगर एक ही ऐसा बना देंगे तो वो कुछ मज़ा नहीं आएगा। इसलिए जो भी प्रोग्रामर्स होते हैं उन्होंने सभी में अलग अलग आपको कमेंट डालने के लिए कोडिंग दी हुई है। क्वेश्चन नंबर 9 है, which element Is used in head section on a HTML XHTML page if we want to use external style sheet to decorate, यानी कि HTML और XHTML page पर जब हम हेडिंग सेक्शन में हेडिंग सेक्शन के किस एलिमेंट में उसका उपयोग किया जाता है जो कि बाहरी स्टाइल होती है, यानी कि हमको स्टाइल अगर लगानी है तो हम हेडिंग के किस सेक्शन में उसको जाके लिखते हैं। तो 1.9 का देखिए ऑप्शन बनेगा। और बेसिकली इसमें क्या पूछा गया है वो देखिए आप, आपको HTML पूछा गया है और XHTML यानी कि एक्सटर्नल पेज अगर आपको उसमें ऐड करना है तो देखिए पहला ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे SRC, तो आपका स्क्रीन हो गया। दूसरा है आपका लिंक है, उसके बाद स्टाइल है, उसके बाद CSS दिया है, ठीक है। तो बताइए इसमें आपको कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है, क्या होना चाहिए, फिर मैं आपको समझाता हूँ उसमें किस प्रकार से होना चाहिए। तो which HTML to use to head section में हमको यूज़ करना है if we want to use external style sheet को डेकोरेट करने के लिए हमको यूज़ करना है। तो हम किसके लिए यूज़ करेंगे, इसमें बेसिकली हम यूज़ करेंगे लिंक वाले सेक्शन में। लिंक एक सेक्शन होता है, अब ये लिंक वो सेक्शन नहीं है, अब यहाँ पे आप ये ना समझे कि हाइपर लिंक वाला है, ये हमको डेकोरेट करने के लिए यहाँ पे एक एक्सटर्नल शीट को यूज़ करना, तो उसके लिए हम यहाँ पे लिंक सेक्शन का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बनेगा बी लिंक सेक्शन, ठीक है। ये मैंने बताया होगा, आप क्लास उठा के देखेंगे तो उसमें आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, वेब क्वेरल आपको दिया है, वेब क्रॉबलर जो आपका होता है इज आल्सो कॉल्ड, क्या कहलाता है, यानी कि लिंक डायरेक्टरी कहलाता है, सर्च ऑप्टिमाइजेशन कहलाता है, या वेब स्पाइडर या वेब मैनेजर। तो देखिए वेब स्पाइडर जो होता है आपका बेसिकली एक तरह से आप कह सकते हैं वेब क्वेलर आपका है क्या, तो वेब स्पाइडर आपका है क्या, एक तरह से आप वायरस ग्रुप में इसको देख सकते हैं और इसको सभी का प्रोटेक्शन आपका एंटीवायरस आपका करता है, ठीक है। तो ऑप्शन बनेगा मेल जो इससे खाता हुआ ऑप्शन, देखिए लिंक डायरेक्टरी है, सर्च ऑप्टिमाइज करेगा तो ये आपको स्कैन करेगा, इसका वेब मैनेजर है तो वेबसाइट को मैनेजर काम करेगा। अब वेब स्पाइडर देखिए एक है, स्पाइडर होता है या वॉर्म होता है, तो ये सारा ऑप्शन वेब क्रॉबलर के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बनेगा 1.10 का सी। तो ये था स्टूडेंट आपके लिए मल्टीपल चॉइस M2R5 और M2R4 वालों के लिए भी ये यही क्वेश्चन है, लेकिन इसमें जो क्वेश्चन है इस बार अगर हम देखें तो आर फोर वाले स्टूडेंट के लिए इसमें से कोई भी क्वेश्चन आपका पूछा नहीं गया है, ओनली बजाय आपका एक तो डब्ल्यू डब्ल्यू का है और टी I F F का आप क्वेश्चन ले सकते हैं ओल्ड वाले स्टूडेंट के लिए, बाकी सारे आपके नए हैं। हाँ, ये क्वेश्चन भी आपका ए वाला भी आपका ओल्ड वालों में है, बाकी सी एस एस आपके में है नहीं, और ये भी आपका मिल जाएगा क्वेश्चन दोनों वाले में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसमें स्टूडेंट देखते हैं ट्रू एंड फॉल्स को, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। और ये जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये आपके थ्योरी से निकाले जाते हैं। देखिए कैसे निकाले जाते हैं।
तो पहला उठाते हैं यहाँ पे 2.1 टेक्स्ट एडिटर इस सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है that allow text by adding, deleting and rearranging letter, word, sentences and paragraph. यानी कि जो टेक्स्ट एडिटर हमारे पास है, जो सॉफ्टवेयर है, क्या वो आपको अलाउ करता है, किसके लिए परमिशन देता है, किसके लिए एडिंग करने के लिए, कोई ऐड करना है या डिलीट करना है या रीअरेंज करना है लेटर को, तो क्या ये सारी चीज़ सही है? तो देखिए नाम ही से यहाँ पे बोला गया टेक्स्ट एडिटर है, तो मान लीजिए हम कोई टेक्स्ट लिखेंगे तो जाहिर सी बात उसमें हम कोई ऐड ऐड भी करेंगे, टेक्स्ट को डिलीट भी करेंगे, रीअरेंज भी करेंगे लेटर को, और वर्ड, सेंटेंसेस, पैराग्राफ सभी काम करेंगे। टेक्स्ट एडिटर का मतलब यही होता है। तो ऑप्शन बनेगा बिल्कुल ट्रू। क्वेश्चन नंबर टू है, generic family name should allow to written in quotation mark, यानी कि जेनेरिक फैमिली नेम हमेशा कोटेशन मार्क में लिखे जाते हैं, तो ऑप्शन बनेगा। अब ये जेनेरिक फैमिली होते क्या है ये भी तो आपको बताना चाहिए। तो चलिए इसके बारे में हम, हम चलते हैं गूगल पे, जेनेरिक फैमिली डालते हैं यहाँ पे, जेनेरिक फैमिली। अब देखिए ये फॉन्ट का नाम होता है, ठीक है, आप जरूर ध्यान दें कि जेनेरिक फैमिली जो आपका है ये आपका पूरा फॉन्ट है एक प्रकार से। तो इसमें देखिए तमाम तरह के फॉन्ट आते हैं, सच है टाइम रोमन हो गया, बोडोनी हो गया और सेंस सेरिफ हो गया, एम एस कोरियर हो गया, ये सारे इसके अंतर्गत फॉन्ट आते हैं। बेसिकली कंपनी होती है ना उसी प्रकार से, और इसको बेसिकली हम लोग किसमें यूज़ करते हैं, अधिकतर सी एस एस फॉन्ट के अंतर्गत यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसमें पूछा क्या गया आपका जेनरिक फॉर अलाउ तो रिटर्न कोटेशन मार्क है, इसको हम कोटेशन मार्क में लिखते हैं, तो ऑप्शन आपका ठीक है, ऑप्शन बनेगा ट्रू। बेसिकली यहाँ पे क्या आपका मेंशन किया गया है, देखते हैं इसको हम यहाँ पर टाइप करते हैं। You can always put a specific font, जो भी हम लिखेंगे उसको कोटेशन मार्क के अंदर लिखेंगे, लेकिन generic font name like sans sans serif must be without quotation के अंदर लिख सकते हैं, ठीक है। तो कुछ फॉन्ट जो है उनको कोटेशन के अंदर लिखा जाता है, उनके नाम यहाँ पे दिए गए हैं, डबल सिंगल एरियल वगैरह जो है, इनको हम लोग जब लिखते हैं उनको कोटेशन के अंदर लिखते हैं, बाकी कुछ फॉन्ट जो है सेंस सेरिफ करके इनको विदाउट कोटेशन में लिख सकते हैं। तो ऑप्शन बेसिकली इसमें ट्रू ही बनेगा, जेनरिक फॉन्ट नेम जो कि है उसको हम कोटेशन मार्क के अंतर्गत लिखते हैं, ऑप्शन बनेगा ट्रू, ठीक है।
तीन नंबर पे आते हैं, आरपा नेट के बारे में पूछा गया है। तो ARPANET was world wide first operational packet switching network, यानी कि आरपा नेट दुनिया का पहला ऑपरेशनल पैकेट नेटवर्क था, तो बिल्कुल सही है। काफ़ी पुराना क्वेश्चन हो गया है ये। Fourth number, font size set the size of text. तो जो फॉन्ट का जो टेक्स्ट होता है उसका साइज को हम सेट करते हैं, यानी कि फॉन्ट साइज का जो सेट्स होता है पूरा the size of text होता है, तो बिल्कुल सही है। यानी कि आप देखते हैं जैसे कि यहीं पे हम बात करें तो यहाँ पे जो बेसिकली इसमें ऑप्शन होगा नहीं, वर्ड की हम बात करें तो वर्ड में आपने देखा होगा एक तरफ एक बॉक्स में आपको फॉन्ट के नाम होते हैं और एक तरफ आपको उसी फॉन्ट के साइज भी होते हैं, यानी कि 10 12 इस प्रकार से साइज भी होते हैं। तो जो भी फॉन्ट सेलेक्ट करते हैं उसका वहाँ पे साइज भी आपको दिखाता है कि हाँ इस फॉन्ट का इतना साइज है। तो वही बेसिकली पूछा गया, यानी कि जो फॉन्ट का जो फॉन्ट का जो साइज होता है, फॉन्ट साइज का जो सेट्स होता है पूरा, वो आपका क्या होता है, टेक्स्ट का साइज होता है। यानी कि जो भी साइज, जो भी आप टेक्स्ट लिखेंगे वो आपको उसी फॉन्ट और उसी साइज का आपका शो होगा। तो बिल्कुल सही है क्वेश्चन, समझें आप। 2.5 है, Sublime Text is a property cross platform source code editor with a Python application programming interface, यानी कि सबलाइन जो टेक्स्ट एडिटर है बेसिकली हम लोग पाइथन प्रोग्रामिंग के एपीआई एपीआई के साथ और मालिकाना क्रॉस प्लेटफॉर्म सोर्स के साथ हम उसको लिखते हैं या एडिट करने के लिए यूज़ करते हैं। तो बिल्कुल सही है। सबलाइन टेक्स्ट एडिटर अगर आप बोलें खाली सिंपल टेक्स्ट एडिटर के लिए हम लोग यूज़ नहीं करते हैं, इसका हम लोग काम यूज़ करते हैं पाइथन एप्लीकेशन या पाइथन प्रोग्रामिंग के लिए एपीआई के रूप में उसको यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन बनेगा ट्रू। सिक्स नंबर देखिए यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, container tags require opening and closing tags, यानी कि बॉडी है और एचटीएमएल टैग है, और यानी कि कंटेनर टैग आपका पूछा गया है, रिक्वायर्ड ओपनिंग और क्लोज करने के लिए हम लोग यूज करते हैं बॉडी और एचटीएमएल टैग का। तो क्या ये ठीक है? तो बिल्कुल ठीक है। कंटेनर टैग आपको जो कहलाते हैं वो बॉडी और एचटीएमएल के टैग आपको कहलाते हैं, उदाहरण के लिए बॉडी टैग और एचटीएमएल टैग। 2.7 है, using HTML you can create user defined tag, यानी कि एचटीएमएल के उपयोग से आप यूजर डिफाइंड टैग बना सकते हैं, तो ऑप्शन बनेगा फॉल्स। ठीक है, यूजर डिफाइंड टैग्स आप नहीं बना सकते हैं, जो आपको बने बनाए फॉल्ट टैग मिलते हैं आप उनका ही इस्तेमाल करेंगे। 2.8 W3.css has in built responsive designing so that the website created using W3.css will redesign itself for uh, device size, यानी कि इन बिल्ट जो आपको डिजाइनिंग मिलती है, इसलिए जो भी वेबसाइट W3.css का उपयोग करके बनाई जाती है वह स्वयं डिवाइस के आकार की रीडिजाइन हो जाती है। तो ऑप्शन बनेगा बिल्कुल सही। अगर मैं आपको सी एस एस की कोई वेबसाइट दिखाता हूँ, जैसे कि अभी मैं आपको निकालता हूँ यहाँ पे, तो बेसिकली देखिए इसमें क्या कह रहा है, मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ तो इसमें देखिए बाय डिफॉल्ट क्या है, जैसे कि हम इसको छोटा या बड़ा करते हैं तो ये उसी के अनुसार उसका साइज भी हो जाता है। देखिए यहाँ पे हम बड़ा करेंगे तो पूरा खींच किया जाएगा, जब छोटा करेंगे तो वो जितनी बड़ी डिस्प्ले होगी उसके अनुसार ही वो देखिए सेट हो जाएंगे सारे नाम। तो वही बेसिकली यहाँ पे पूछा जा रहा है कि एच टी एम एल के जो हम कोई भी डिजाइन करते हैं बनाई गई साइज, तो क्या वो इट सेल्फ पर डिवाइस के साइज के अनुसार वो क्या ढल जाती है, बन जाती है? तो ऑप्शन बनेगा बिल्कुल सही है, 2.8 का ऑप्शन बनेगा आपका ट्रू, वो बिल्कुल आपके रेस्पॉन्सिव हो जाती है जैसे भी आपकी डिवाइस होगी, चाहे वो डिवाइस का साइज इस प्रकार से हो, टैबलेट हो, चाहे डिवाइस का साइज इस प्रकार से हो या टेलीविजन हो, वो जैसा साइज होगा वो आपका रिस्पॉन्सिव साइज जो भी होगी सी एस एस से बनाई गई होगी वो ऑटोमेटिकली उसके अनुसार हो जाएगी। 2.9 JavaScript is called lightweight programming language because it can include programming functionality but does not perform stronger operation like Java and C plus plus. यानी कि जावास्क्रिप्ट जो है एक लाइट वेट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपकी कहलाती है, जो कि इंक्लूडिंग करती है प्रोग्रामिंग फंक्शन को, बट लेकिन उसमें कोई भी बड़े ऑपरेशन आप नहीं कर सकते हैं जैसे कि जावा और सी प्लस प्लस करते हैं। तो बिल्कुल सही है, जावास्क्रिप्ट कुछ ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, छोटा टॉपिक है, प्रोग्रामिंग के लिए हम उसको यूज़ करते हैं। और प्रोग्रामिंग वो भी किस प्रकार की, जैसे कि कोई हमको छोटे छोटे प्रोग्राम बनाने हैं, जैसे कि फ़ारेनहाइट का है, कैलकुलेशन का है, प्राइम नंबर का है, बेसिक से प्रोग्राम जो हम लोग बनाते हैं उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10 है, local variable are destroyed after execution of function, यानी कि लोकल वेरिएबल जो फंक्शन में एक्सिक्यूशन के बाद नष्ट हो जाते हैं, तो बिल्कुल सही ऑप्शन बनेगा ट्रू। ठीक है स्टूडेंट, तो ये था आपका M2-R4 वालों के लिए भी और M2-R5 वालों के लिए भी SEPTEMBER एग्जाम का मॉक टेस्ट नंबर सेकंड, जो कि मैंने आपको अभी सॉल्व करवा दिया है, दो पार्ट। इसके नेक्स्ट पार्ट में दोनों वीडियो आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। आशा करते हैं आपको इसके क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। बहुत अच्छे क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन है और इससे भी एडवांस क्वेश्चन दूंगा जो आपको कहीं देखने को नहीं मिलेंगे। तो कंटिन्यू बने रहें। टाइमिंग जो होगी आपके अपलोड करने की 7 बजे होगी और प्लीज़ 7 बजे आ जाया करें, लाइव चलती है क्लास, उसको ज्वाइन कर लें, कमेंट किया करें, नोट करते रहा करें, शेयर जरूर कर दिया करें, जिससे कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको जो ज्ञान मिल रहा है वो मिल सके। मैं यहाँ पर जो आपको समझा रहा हूँ वो आपको कुछ ना कुछ उसमें से जरूर समझ में आएगा, पेपर में जरूर आपको हेल्प करेंगे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। तो स्टूडेंट, हम बात करेंगे आज आपके M2-R5 की जो हमारे मॉक टेस्ट सीरीज चल रही थी, M2-R5 में पार्ट नंबर ये आपका होगा थर्ड होगा, जिसमें फर्स्ट पार्ट में हमने कंप्लीट वीडियो की थी और सेकंड पार्ट में हमने ऑब्जेक्टिव और आपके ट्रू एंड फॉल्स को लिया था, और इसका ये थर्ड पार्ट हम आज बनाने बनाने जा रहे हैं, जिसमें आपको बताएंगे मैच द कॉलम और आपके फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे आपके SEPTEMBER एग्जाम के लिए। देखिए मैं आपको बता दूं, आपकी वेबसाइट है जो नीलेट की, वो भी ओपन हो चुकी है आज की डेट में। तो आज से अपने आप सारे काम कर सकते हैं, यानी कि अपना फॉर्म भरना, पेमेंट करना या ओ से ए लेवल में रजिस्ट्रेशन करना, री रजिस्ट्रेशन करना, जो भी सारे काम है वो आप कर सकते हैं। फिलहाल अभी कोई चेंजमेंट इसमें देखने को नहीं मिला है, तो एग्जाम की डेट आप मान के चलें अभी वही है, फिलहाल अभी चेंज नहीं हुई है। तो जब अगर चेंज होगी एक दो दिन में आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि हाँ आपके एडमिट कार्ड आ गए हैं, तो आप एडमिट कार्ड अपने डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं मॉक टेस्ट पे।
तो कंटिन्यू आप तैयारी करते रहें, जैसे हम आपको तैयारी करवा रहे हैं वैसे आप भी अपनी तरफ से तैयारी करते रहें, जिससे कि ये ना हो कि मान लीजिए बारह को एग्जाम हो तो आप बोले कि हमारी तैयारी नहीं थी या आपने करवाई नहीं। हम अपना काम कंटिन्यू करते हैं, अगर पेपर नहीं होता तो कोई दिक्कत नहीं है, हो जाता तो हम आपको तैयारी तो करवा ही रहे हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं ऑब्जेक्टिव का आपका, जो कि है मैच द कॉलम. पूछा गया है पारदर्शी सीट को ऑब्जेक्ट को होल्ड कर सकती है, transparent sheet can be hold the object. अब यहाँ पे देखिए पहले क्वेश्चन समझे, अब ये क्वेश्चन देखिए किस प्रकार का क्वेश्चन है, आप इसको बिल्कुल आप आंसर ढूंढ ही नहीं पाएंगे। बोला गया पारदर्शी सीट जो ऑब्जेक्ट को होल्ड कर सकती है, ट्रांसपेरेंट सीट के बारे में पूछा गया। अब इसका आंसर आप किस प्रकार से निकालेंगे, आप ढूंढेंगे तो देखिए एक वर्ड तो आपको यहाँ से निकल के आता है कि ये जो क्वेश्चंस है कुछ लेयर्स के बारे में पूछा जा रहा है, क्योंकि देखिए यहाँ पे ट्रांसपोर्ट एक लेयर आपकी होती है और यहाँ पे लिखा गया ट्रांसपेरेंट, तो देखिए यहाँ से एक वर्ड आप निकाल सकते हैं, ठीक है। और ऑब्जेक्ट एक वर्ड आया है, होल्ड ऑब्जेक्ट को जो होल्ड करे वो सारा काम किसके अंदर होता है, अंतर्गत होता है, लेयर्स के अंदर होता है। तो देखिए एक ही ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है, यहाँ पे ओ एस आई लेयर नहीं दिया, देखिए लेयर ऑप्शन दिया गया है। तो इसमें जो ऑप्शन बनेगा वो बनेगा थ्री पॉइंट वन का बी, यानी कि transport sheet that can hold object किसके साथ मिलकर करेगी, लेयर के साथ, ठीक है। आपकी एक लेयर होती भी है, transport layer, session layer, presentation layer, application layer, इस प्रकार से। तो थ्री पॉइंट वन का ऑप्शन बनेगा B. Question number second, client side scripting language. Client based जो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज होती है वो आपकी कौन सी लैंग्वेज कहलाती है। आपको पता है तमाम तरह की लैंग्वेज हम पढ़ते हैं, C, C plus, JavaScript, C S S, H T M L, तमाम तरह की लैंग्वेज होती हैं। तो हर लैंग्वेज अलग अलग एक स्क्रिप्टिंग से बनी होती है, अलग अलग उसका एक लैंग्वेज का स्क्रिप्ट होता है, लिखने का तरीका होता है। तो यहाँ पे क्लाइंट साइड का बोल रहा है, क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज कौन सी कहलाएगी। तो नाम से ही आप देख रहे हैं जावा स्क्रिप्ट हम बचपन से देखते आ रहे हैं कि JavaScript is a client side based scripting language. तो ऑप्शन देखिए सिंपल सा आपको यहाँ से ऑप्शन मिल जाएगा कि जावा स्क्रिप्ट आपकी कौन सी लैंग्वेज है, क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, ठीक है। यानी कि क्लाइंट उसको डिजाइन करता है, जब आप उसको इनेबल करते हैं तो आपकी स्क्रिप्टिंग वहाँ से इनेबल और डिसेबल आपके ब्राउजर से हो जाते हैं, यानी कि आपको इनेबल और डिसेबल या अलाउ या डिसअलाउ या ऑन या ऑफ आपको करना होता है, इसीलिए इसको क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, who is making the web standard. अब वेब स्टैंडर्ड यानी कि वेब स्टैंडर्ड कौन बनाता है या कौन बनाता है, कौन बना रहा है, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है हु, हु मेक्स वेब को स्टैंडर्ड कौन बना रहा है, बेसिकली इस प्रकार से होना चाहिए, वेब को स्टैंडर्ड कौन बना रहा है। तो देखिए एक ही है वेब को स्टैंडर्ड बनाने का तरीका, डब्ल्यू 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 यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब, ऑप्शन बनेगा वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम, जैसे कि यहाँ पर दिया है कंसोर्टियम जो है आपका वो वेब को स्टैंडर्ड बना रहा है, world wide web consortium, option बनेगा 3.3 का ए। क्वेश्चन नंबर फोर, Set sets the background colour of element when mouse hover it, यानी कि बैकग्राउंड जैसे मान लीजिए ये कोई आपका ये इमेज है, आपने लगाया यहाँ पे वेबसाइट आप बना रहे हैं, वहाँ पे बोल रहा है एक कोई एलिमेंट का बैकग्राउंड कलर आपको सेट कर देता है जब जब माउस उसके पास आप ले जाते हैं, यानी कि आप ये कोई पेज है, इसके आप पास ये माउस आपका है, ऐसे घूम रहा है, आप इसके ऊपर माउस ले जाएंगे तो वहाँ पे कोई एक कलर सेट कर देगा। तो उसके लिए हम कौन सा कोड यहाँ पे यूज़ करेंगे ये पूछा गया। तो देखिए जब मैंने सी एस एस की क्लास पढ़ाई थी तो वहाँ पे आपको होवर इफेक्ट के बारे में एक पढ़ाया था। होवर देखिए यहाँ पे वर्ड दिया है, होवर it करना है आपको। होवर it यानी कि मतलब होता है जैसे कि मान लो कोई भी आप काम कर रहे हैं, मान लीजिए टेक्स्ट ही आपने कोई बनाया हुआ है, आप चाहते हैं वो टेक्स्ट बोल्ड हो जाए ऑटोमेटिकली, जैसे आप माउस ले जाएं तो वहाँ पे वो जूम हो जाए या कुछ भी हो जाए, तो वो सारा काम किससे होगा, होवर इफेक्ट के माध्यम से होता है। तो यहाँ पे हमको कलर लेना है, तो जो भी हमको होवर कराना हो उससे जुड़ा हुआ एक कोड आपको उसके आगे लिखा हो। जैसे कि हमको कलर कराना था तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया कोड में, डब्ल्यू थ्री होवर लिखा है, फिर कलर, फिर क्लास। तो यही ऑप्शन इसका सही होगा, ठीक है, क्योंकि होवर यहाँ पे लिखा हुआ है और हमको कलर भी लगाना है और क्लास के अंदर यानी कि जो आईडी होती है उसको क्लास कहते हैं। तो हम बैकग्राउंड पे मान लीजिए ये बैकग्राउंड है हमारा, इस पे हम जैसे माउस लेके जाएंगे तो यहाँ पे जो भी कलर होगा वो बैकग्राउंड में चेंज हो जाएगा। वो किसके माध्यम से होगा, होवर इफेक्ट के माध्यम से, होवर कलर के माध्यम से। तो ये टैग हमको यूज करना पड़ेगा, तो ऑप्शन बनेगा ई। ये क्वेश्चन मैंने आपको समझाया है सी एस एस वाली क्लास में। Question number five, Python application programming interface आपका किस प्रकार का इंटरफेस कहलाता है? तो देखिए पाइथन एप्लीकेशन सभी में एक इंटरफेस होता है, जैसे कि सी लैंग्वेज हो गया, सी प्लस प्लस जावा हो गया, जो कि आपका एपलेट बेस होता है। और सी सी प्लस की बात करें तो आपका डॉस बेस आप कह सकते हैं, तमाम तरह के होते हैं ना, जैसे कि जी यू आई होते हैं उसके ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। उसी प्रकार से जो पाइथन होता है वो ए पी आई बेस्ड आपका प्रोग्रामिंग इंटरफेस कहलाता है। जब भी हम उसकी कोई अटैचमेंट करते हैं यानी प्लगइन करते हैं उसके साथ कोई टूल्स, तो वो किस किस प्रकार से होता है प्रोग्रामिंग डिजाइन करते वक्त, वो आपका एपीआई बेस्ड प्रोग्रामिंग आपको बनाकर देता है। तो ऑप्शन देखिए यहाँ पे दिया हुआ है थ्री पॉइंट फाइव का जो उसका इंटरफेस होता है एपीआई बेस्ड होता है, ऑप्शन बनेगा थ्री पॉइंट फाइव का डी। बहुत अच्छे क्वेश्चन है, बिल्कुल आप तैयार कर लें, ये क्वेश्चन आपको मिलेंगे जरूर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, the declaration must be the first things in your H T M L five document before the tag. यानी कि ये जो टैग लिखा हुआ है एच टी एम एल टैग से पहले आपके H T M L five document में डिक्लेरेशन किया जाता है क्या चीज़, यानी कि जब हम कोई भी H T M L five file लिखते हैं तो उससे हम पहले डिक्लेयर करते हैं कि हम कौन सी फाइल को यहाँ यूज़ करने जा रहे हैं। जब हम बेसिकली एच टी एम एल का यूज़ करते हैं उस संदर्भ में, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो आपने देखा होगा जब भी हम एच टी एम एल की फाइल लिखते हैं उससे पहले हम लिखते हैं डॉक टाइप, यानी कि डॉक्यूमेंट का टाइप हम कौन सा लेने जा रहे हैं यहाँ पे, तो वो हम हेडिंग फाइल डालते हैं। देखिए यहाँ पे दिया गया है, इस प्रकार से हम उसको बताते हैं कि हम यहाँ पे डॉक्यूमेंट टाइप कौन सा एच टी एम एल का लेने जा रहे हैं, सी एस एस का जो भी है। तो बेसिकली हम लोग एच टी एम एल के पहले इसको ही यूज़ करते हैं डॉक टाइप।
ठीक है, तो ऑप्शन बनेगा जी, ये मैंने बताया हुआ है आपको क्लास में। Question number seven, CSS property control is use to change the text size, यानी कि सीएसएस प्रॉपर्टी का उपयोग टेक्स्ट के आकार को बदलने के लिए किया जाता है। तो किस प्रकार के टेक्स्ट को देखिए यहाँ पे दिया होना चाहिए, तो देखते हैं ऑप्शन इसमें क्या होना चाहिए। 3.7 का बताएं आपको ऑप्शन कौन सा लग रहा चाहिए। तो बेसिकली टेक्स्ट का साइज बढ़ाने के लिए हमको कौन सा कंट्रोल प्रॉपर्टी में जाना पड़ेगा, फॉन्ट साइज। फॉन्ट साइज में जाएंगे तो उसी में तो हमको टेक्स्ट का साइज मिलेगा, जाहिर सी बात है। फॉन्ट साइज बदलेगा तो आपका टेक्स्ट का साइज बदलेगा, ऑप्शन बनेगा F. C S S properties use to change text colour. अब हमको कलर चेंज करना है तो हमको किस में जाना पड़ेगा, कलर की प्रॉपर्टीज में। तो बेसिक से क्वेश्चन देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया है कलर की प्रॉपर्टीज, तो ऑप्शन बनेगा आई। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आपका, web page is store at a web store, यानी कि वेब पेज आपके जो है वो कहाँ पे स्टोर होता है। हम कोई वेबसाइट बनाते हैं वो हम कहाँ पे सर स्टोर करते हैं, तो ये एक सर्वर लगा होता है, ये आपका कंप्यूटर होता है। आप एक डोमेन खरीदते हैं गो डैडी से, तो ये आपका क्या है, सर्वर पे जाके सारा चीज़ें स्टोर होती हैं आपकी वेबसाइट। तो ऑप्शन क्या बनेगा, सर्वर। सिंपल सा क्वेश्चन है। HTML tag for creating a link break, line अगर आपको ब्रेक करनी है, लाइन ब्रेक करने के लिए, तो जैसे कि मान लिया आपने एक एक लाइन ये लिख दी और आप चाहते हैं कि आपका इसके आगे से ना स्टार्ट हो, नेक्स्ट लाइन इसके नीचे से स्टार्ट हो, तो इसको ब्रेक करने के लिए हम कोड लिखते हैं बी आर. लाइन को ब्रेक करने के लिए बी आर टैग का यूज किया जाता है। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है 3.10 का H number B R tag. ठीक है, तो इस प्रकार से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। बहुत बेसिक से क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, और इसमें दोनों दोनों टाइप के क्वेश्चन है, आर फोर वालों के लिए भी है, आर फाइव वालों के लिए भी क्वेश्चन इसमें दिए हैं। एच टी एम एल के जो क्वेश्चन है वो आर फोर वाले देख लें, और जो सी एस एस के हैं वो आर फाइव वाले देखें। तो चलिए स्टूडेंट आगे चलते हैं इसी में और हम बात करते हैं फिल इन द ब्लैंक्स की। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें दिया गया है is one of the popular free web preference provider कौन से हैं जो कि which help to create your own website और फ्री ऑफ द कॉस्ट. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे पूछा गया है ऐसी कौन सी वेबसाइट है जो सर्विस प्रोवाइडर है आपको, जो कि फ्री में आपको एक वेबसाइट प्रोवाइड कराते हैं और उसको आप उससे उनकी वेबसाइट पे जाके आप फ्री में वेबसाइट को बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे वेबसाइट का नाम दिया, आप जैसे कि गो डैडी हो गए, होस्ट इंटीजर हो गए, तमाम जो है आपकी वेबसाइट बनाने वाली साइटें हैं। लेकिन यहाँ पे ये देखिए आपको इस प्रकार के कोई नाम नहीं दिए गए, तो आप इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं अगर आपने कभी भी इस कंपनी के बारे में नहीं सुना। तो बेसिकली वहाँ पे एक प्रोवाइडर को बताना है। तो देखिए यहाँ पे एक प्रोवाइडर का नाम दिया गया है जियो सिटीज़। मैं इस प्रोवाइडर को अभी ओपन करता हूँ गूगल पे, देखिए इसके बारे में और जानकारी निकलेगी अभी। जियो सिटी देखते हैं किस प्रकार। देखिए यहाँ पे हमने जैसे डाला वेबसाइट का ऑप्शन आ गया। तो देखिए जियो सिटीज़ डॉस डब्ल्यू एस एक आपकी वेबसाइट डिजाइनिंग की एक कंपनी है। इस पर आप वेबसाइट देखिए बना सकते हैं, डोमेन परचेज कर सकते हैं। तो इस पर आप जाके फ्री में भी देखिए यहाँ पे एक वेबसाइट आप बना सकते हैं। इसीलिए यहाँ पे नाम दिया गया फ्री ऑफ कॉस्ट के लिए। तो इस पर जाके आप एक सर्वर अपना क्रिएट कर सकते हैं। तो ऑप्शन बनेगा आपका जियो सिटीज़ एक जो वेबसाइट है जिससे कि आप फ्री ऑफ कॉस्ट में वेबसाइट बना सकते हैं। इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें आपको समझा दूंगा कैसे इसमें फ्री वेबसाइट हम बनाते हैं। 4.2 local browser use to validation on the web page use, यानी कि वेब पेज पर वैलिडेशन के लिए उपयोग किए जाने लोकल ब्राउज़र कौन सा है। देखिए यहाँ ब्राउज़र का नाम आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे कोई आपको क्या ब्राउज़र का नाम दिखाई दे रहा है। Local browser use to validate करना है। अगर आपको वेब पेज आप बना रहे हैं उसको आपको वैलिडेट करना होता है बार बार, तो उसको हम किस प्रकार से करते हैं। देखिए बेसिकली यहाँ पे आपको ब्राउज़र का नाम नहीं बताना है, बेसिकली वैलिडेट करना है। तो यहाँ पे आपको लैंग्वेज का यूज़ करना पड़ेगा, या तो H T M L, C S S या जावा स्क्रिप्ट। तो हम लोग वैलिडेट जिससे भी करते हैं, यानी कि वैलिडेट तभी हम करते हैं जब हम मान लीजिए कोई फॉर्म वगैरह बनाते हैं और उसमें हम कोई आपको इनपुट और आउटपुट लेना होता है। तो इनपुट आउटपुट के लिए हम लोग किसका यूज़ करते हैं, बेसिकली कोई प्रोग्रामिंग बनाते हैं एप्लीकेशन बेस्ड, तो हमको जावा स्क्रिप्ट की जरूरत पड़ती है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है जे एस, यानी कि 4.2 का ऑप्शन बनेगा वैलिडेट करने के लिए जावा स्क्रिप्ट। जब भी वर्ड आए वैलिडेशन करना है तो आपका हमेशा ऑप्शन जाएगा जे एस यानी कि JavaScript. 4.2 H T M L is considered as, H T M L जो है वो किस प्रकार की लैंग्वेज होती है। तो देखिए यहाँ पे कुछ आपको क्या ऑप्शन इस प्रकार का दिया गया है, यानी कि मैं आपको बता देता हूँ एच टी एम एल जो आपकी होती है वो किस प्रकार की लैंग्वेज, जैसे कि मैंने बताया अभी जावा स्क्रिप्ट आपकी है client based server server language, उसी प्रकार से एच टी एम एल भी आपकी एक इसी प्रकार की लैंग्वेज कहलाती है। तो वो किस प्रकार की है, H T M L is a markup language होती है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है एच टी एम एल आपकी किस प्रकार की लैंग्वेज कहलाती है, मार्कअप। तो आपको ऑप्शन बनेगा H, markup. H T M L is considered as markup language और JavaScript is considered as client based scripting language. 4.4 help us in placing the picture और image at a desired place on the HTML document. आपको कौन सा एक तरीका है जो हेल्प करता है आपको पिक्चर को आपके, आपकी इच्छा के अनुसार आपको जहाँ भी इमेज लगाना है वहाँ पे लगाने के लिए। तो हम देखिए इसमें किसका यूज़ करेंगे, देखते हैं यहाँ पे क्या ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है। देखिए बैकग्राउंड पोजीशन का हमारे पास एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो क्या वो ऑप्शन सही होना चाहिए। तो 4.4 का वही एक ऑप्शन है, क्योंकि हमको इमेज लगाना है और बैकग्राउंड में और, और यहाँ पे दिया है पोजीशन। पोजीशन का मतलब हो गया कि हमको जिस भी जगह पे लगाना है डिजायर प्लेस, यहाँ भी हमको लगाना है इच्छा के अनुसार, तो हमको बेसिकली उसको पोजीशन एक डिजाइन करनी होगी और हमको इमेज एक सेलेक्ट करना होगा। तो ऑप्शन बनेगा बैकग्राउंड पोजीशन, एफ ऑप्शन बनेगा। 4.5 is the correct C S S syntax for making all the P element for bold. 4.5।
यानी कि सभी पी एलिमेंट को बोल्ड करने के लिए करेक्ट सिंटेक्स कौन सा है? सीएसएस के बारे में पूछ रहा है आपका। तो देखिए 4.5 में हमको बोल्ड करने के लिए करेक्ट सिंटेक्स कौन सा है? तो देखिए जब भी मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, जब भी हम सीएसएस के कोई क्वेश्चन आपको मिलता है मैच द कॉलम में या फिल इन द ब्लैंक में, तो सीएसएस से जब भी कोडिंग लिखी जाएगी तो देखिए डॉट के साथ इस प्रकार से और ये डैश के साथ ही लिखी जाती है कोड। एचटीएमएल में आपने कभी इस प्रकार की कोडिंग नहीं देखी होगी, ठीक है। तो उसमें आपकी डिफरेंट कोडिंग होती है और जब भी इसमें होगी देखिए बोल्ड करने का तरीका उसमें अलग होता है, उसमें हम इस प्रकार से बोल्ड कर देते हैं, ठीक है, इस प्रकार से हम बोल्ड कर देते हैं। और इसमें देखिए बोल्ड करने के लिए पी है, यानी कि पहला आपका पैराग्राफ है, फिर फॉन्ट का वेट है जो भी उसका साइज होगा, फिर उसको हम बोल्ड करेंगे। तो इस प्रकार से जो भी लैंग्वेज लिखेंगे वो सारी किसके अंतर्गत आएगी, सीएसएस के अंतर्गत आएगी। तो ऑप्शन बनेगा 4.5 का ये वाला के। 4.6 is a standard for interfacing external programming with information server on the internet. Internet पर सूचना सर्वर के साथ बाहरी प्रोग्रामों को इंटरफेस के लिए एक मानक करता है। बताएं 4.6 का ऑप्शन क्या होगा। तो प्रोग्रामिंग आपको करनी है और बाहरी इंटरफेस, इंटरफेस करना है। तो इंटरफेस का आपको वर्ड मिल गया, तो देखिए यहाँ पे एक ही है इंटरफेस का वर्ड, यानी कि कॉमन गेटवे इंटरफेस, जिसके माध्यम से हम बाहरी बाहरी गतिविधियों को अपने कंप्यूटर में ले सकते हैं। तो ऑप्शन बनेगा 4.6 का A. Seven number, Notepad plus plus is govern by किसके द्वारा बनी थी? 4.7 है, तो ये आपका है जीपीएल लाइसेंस के द्वारा गवर्नमेंट की गई थी। ऑप्शन बनेगा डी। 4.8 का डी ऑप्शन बनेगा। एट नंबर है is use to change the left margin of a element. कौन सा यहाँ पे टैग हम यूज करेंगे इससे हम लेफ्ट मार्जिन को चेंज कर सकें। 4.8 का देखते हैं, तो ऑप्शन देखिए यहाँ पे क्या होना चाहिए। तो मार्जिन है तो देखिए मार्जिन लेफ्ट हम यूज़ करेंगे तो उसको टैग कर सकते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है, राइट होता तो राइट मार्जिन लिखा होता ऑप्शन, तो 4.9 का ऑप्शन हो जाएगा सिंपल सा जी। बहुत अच्छे क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है। 4.8 का जी ऑप्शन हो जाएगा left margin, margin left. 4.9 is a set of program standard to allow user to web page, यानी कि एक प्रोग्राम स्टैंडर्ड का सेट जो यूजर को वेब पेज एक्सेस करने की अनुमति देता है। 4.9 का देखते हैं क्या ऑप्शन होगा। तो जब हम वेबसाइट हमने बनाई है, हमको एक्सेस करने के लिए किस पे जाएंगे, वर्ल्ड वाइड वेब, ऑप्शन बनेगा जी। टेन नंबर है is use to work a various various layer, यानी कि कौन सा उपयोग जो लेयरों के लिए काम करता है, विभिन्न प्रकार के लेयरों के लिए। 4.10 का देखते हैं ऑप्शन, कौन सी लेयर हो गई आपकी, तो किस में मिलेगा, सभी लेयर्स आपको किस में मिल जाएंगी, लेयर मेनू में। यहाँ पे OSI का ऑप्शन नहीं दिया गया, तो लेयर है तो एक ही ऑप्शन है लेयर का, तो लेयर मेनू आपका कहलाएगा। तो ये थे आपके M2-R5 वाले स्टूडेंट के लिए मॉक टेस्ट नंबर, ये बेसिकली 4 होना चाहिए, अगर कंबाइन होगी तो मैं अपना 3 में कंप्लीट कर दूंगा। तो आशा करते हैं आपको इसके क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है और इनको जरूर तैयार करें। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, उसको शेयर कर दें। नेक्स्ट वीडियो हम लोग बात करेंगे पाइथन के कोर्स की।